आज हम एकदम बिल्कुल अलग ब्लाउज की डिज़ाइन की वीडियो आप लोग के साथ शेयर करेंगे। फ्रंट की वीडियो भी शेयर करेंगे और बैक में ये देखिए एक ही कटिंग से हम तीन डिज़ाइन बनाएंगे और तीनों डिज़ाइन की वीडियो आप लोग के साथ शेयर करेंगे। तो आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और हमको बताइएगा कि कौन सी डिज़ाइन आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगी। तो आइए शुरू करते हैं। हाय, मैं स्वास्ति स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। तो सबसे पहले लाइनिंग के कपड़े पे कटिंग कर लेंगे और 14.5 इंच रेडी करनी है तो 1 इंच ज़्यादा 15.5 इंच ले लेंगे और मार्क कर लेंगे। कमर 36 चाहिए तो 12 इंच पे मार्क कर लेंगे और 1.5 इंच एक्स्ट्रा लेंगे प्रिंसेस कट के लिए। हम इधर से ऊपर शोल्डर की तरफ से स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे और उसके बाद जो ब्लाउज में डिज़ाइन बनी हुई है उसकी चौड़ाई माप लेंगे, उसी हिसाब से कटिंग करेंगे और उसकी लेंथ भी माप लेंगे। तो ये देखिए ये लगभग 3.5 इंच रेडी होगा तो 4 इंच लेंगे और ये नेक की चौड़ाई भी 8 इंच है तो 4 इंच आराम से बोट नेक बन जाएगी। तो नेक की चौड़ाई ले लेंगे 4 इंच और शोल्डर 6 इंच और नेक की लेंथ भी यहाँ पे 4 इंच ले लेंगे। कटिंग इसके बाद में करेंगे गले की। अब आर्म होल भी 6 इंच ले लेंगे और चेस्ट 12 इंच और 1 इंच पे आर्म होल की गोलाई दे देंगे। अब जो प्रिंसेस कट बनाएंगे उसके लिए 10.5 इंच पे ऊपर इसे मार्क कर देंगे और 34 रेडी चाहिए तो 1 इंच एक्स्ट्रा लेंगे, 35 इंच पे मार्क कर लेंगे और एक स्ट्रेट लाइन खींच देंगे और उसके बाद प्रिंसेस कट का शेप दे देंगे और उसके बाद नीचे से 1.5 इंच और इसकी लेंथ 2 इंच पे मार्क कर देंगे और फिर शेप दे देंगे इस तरह। और उसके बाद स्ट्रेट लाइन और जो 1.5 इंच एक्स्ट्रा था उसका तिरछा लाइन खींच लेंगे और तिरछा लाइन से कटिंग स्टार्ट करेंगे। तो जैसे जैसे मार्क किया हुआ है ठीक उसके ऊपर कटिंग कर लेंगे। अब ये जो फ्रंट पार्ट है उसमें थोड़ा सा हम शेप बनाएंगे तो उसके लिए 1.5 इंच पे मार्क कर लेंगे और इसको थोड़ा सा राउंड शेप देते हुए मिला देंगे और उसके बाद इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए इस तरह ये ब्लाउज इस तरह बन के रेडी होगी।
अब बैक पार्ट की कटिंग करेंगे तो इसकी लेंथ 15 इंच ले लेंगे, हाफ इंच कम लेंगे फ्रंट पार्ट से। आर्म होल 6 इंच पे मार्क कर लेंगे और इधर गोलाई 1.5 इंच पे दे देंगे। नेक की लेंथ होगी 3.5 इंच और चौड़ाई भी 4 इंच और उसके बाद बोट नेक का शेप दे देंगे। अब ये देखिए इधर से कटिंग करना है तो 4.5 इंच पे मार्क कर लेंगे और उसके बाद ट्रायंगल शेप में लाइन खींच लेंगे। तो ये देखिए इस तरह ये डिज़ाइन रेडी होगी। तो अब इसकी कटिंग कर लेंगे और नीचे से थोड़ा कपड़ा कम पड़ा था उसको हम बाद में जोड़ देंगे। अब फ्रंट पार्ट के में जो डिज़ाइन बना हुआ है उसकी कटिंग कर लेंगे। तो ऐसे कपड़ा डबल फोल्ड कर देंगे, उसका सेंटर निकाल के और ठीक सेंटर के बीच में ये कपड़ा भी रखेंगे और उसके बाद इसकी कटिंग कर लेंगे। इसी तरह दूसरा पार्ट भी कट कर लेंगे। तो ये देखिए इसकी कटिंग हो गई है। बैक पार्ट की कटिंग कर लेंगे। तो ऐसे ही डबल फोल्ड करके कपड़ा डाल देंगे और उसके बाद थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा लेके उसके बाद कटिंग कर देंगे। बाद में जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको काट के हटा देंगे। तो ये देखिए बैक पार्ट की स्टिचिंग शुरू करेंगे। तो दोनों सीधा पार्ट नीचे की तरफ रखेंगे और उल्टा पार्ट ऊपर की तरफ रखेंगे ताकि इसको सीधा कर लेंगे। इसको ये देखिए इस तरह सीधा कर लेंगे और उसके बाद एक सिलाई इसके ऊपर चला देंगे। तो ये देखिए इस तरह अब इधर से पूरा में सिलाई लगा देंगे और जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको काट के हटा देंगे।
तो ये देखिए इसका एक पार्ट रेडी हो गया। सेम इसी तरह दूसरा पार्ट भी रेडी करेंगे। तो ये देखिए फिर से सीधा पार्ट नीचे की तरफ और दोनों उल्टा पार्ट ऊपर की तरफ रखेंगे और उसके बाद इसमें सिलाई लगा देंगे। सिर्फ गले के साइड में ही सिलाई करेंगे और उसके बाद इसको सीधा कर लेंगे। देखिए इस तरह, और किसी भी कॉर्नर वाली चीज़ से इसका कॉर्नर निकाल देंगे और इसके ऊपर एक सिलाई अच्छे से लगा देंगे। और उसके बाद फिर जैसे सेम उसमें सिलाई किए थे उल्टा करके इसको सिलाई कर देंगे अच्छे से बैठाते हुए। और उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको काट के हटा देंगे। तो ये देखिए अब इसमें हम पाइप लटकन वाली लेस लगाएंगे। तो इसको माप के दो कट टुकड़े में काट लेंगे। और ये देखिए इसमें पाइप है तो वहाँ पे सिलाई नहीं होगी, तो एक दो पाइप काट के हटा देंगे और उसके बाद सिलाई लगा देंगे। इसी तरह दूसरा पार्ट भी रेडी कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा है उसको काट के हटा देंगे और अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो इस तरह दोनों में लेस अटैच हो चुका है। ये देखिए इस तरह। अब इसकी डोरी बना लेंगे और डोरी लगाने से पहले इसमें नीचे की तरफ से पाइपिंग लगा देंगे।
तो इसी तरह दूसरे में भी पाइपिंग लगा देंगे। अब इसमें डोरी लगा देंगे। तो इसमें दो जोड़ी डोरी चाहिए, दो ऊपर की तरफ से और दो नीचे की तरफ से। तो इसमें डोरी अटैच कर लेंगे। ये देखिए सेम इसी तरह उसमें भी दो डोरी लगा देंगे। तो ये देखिए डिज़ाइन कुछ इस तरह बनेगी और ये Blouse design भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ये Back open blouse design है। तो आप सबको ये Blouse design की वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। तो अब हम फ्रंट नेक रेडी करेंगे। तो उसके लिए ये देखिए इसकी कटिंग नहीं किए थे तो इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे ताकि ये बीच सेंटर में रहे और इसकी चौड़ाई 4 इंच पे मार्क कर लेंगे और इसकी लेंथ भी 4 इंच ले लेंगे और मार्क कर देंगे। फिर स्ट्रेट लाइन खींच लेंगे और फिर बोट नेक का शेप दे देंगे। ऐसे भी बोट नेक का ही शेप इसमें बना हुआ है। तो फिर इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये देखिए ये ऐसे बनेगा डिजाइन। अब सीधा पार्ट नीचे की तरफ ऐसे और ऊपर से ये पार्ट रखेंगे और उसके बाद इस पर सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई लगाने से पहले इसको पिन अप कर देंगे ताकि ये इधर उधर नहीं हो। तो अब इसमें अच्छे से सिलाई कर सकते हैं।
अब जो लाइनिंग कपड़ा है उसकी कटिंग कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा कट लगा देंगे ताकि सीधा करेंगे तो थोड़ा भी सिकुड़ेगा नहीं। और उसके बाद इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। अब जो साइड का पार्ट बचा हुआ है वो सब पे भी सिलाई कर देंगे और बाद में जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकलेगा उसको काट के हटा देंगे। तो ये देखिए इसमें स्टोन लगा है तो सिलाई करने में काफ़ी दिक्कत आ रही है, तो इसको धीरे धीरे से सिलाई लगाएंगे, नहीं तो सुई टूट जाएगी। तो इसको अच्छे से बैठाते हुए पूरा में सिलाई लगा लेंगे। और ये देखिए फिर एक्स्ट्रा कपड़ा जो है उसको काट के हटा देंगे। अब जो इसका साइड वाला पार्ट है उसको रेडी करेंगे, इस पे भी सिलाई लगा देंगे और बाद में जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकलेगा उसको काट के हटा देंगे। तो ये देखिए इस तरह काट के हटा देंगे। तो ये देखिए इस तरह दोनों पार्ट रेडी हो गया है। तो इसमें अब ऊपर से नीचे की तरफ सिलाई लगा लेंगे। अब इसके ऊपर डबल सिलाई कर देंगे अच्छे से। इसी तरह दूसरा पार्ट भी अटैच कर देंगे। फिर से स्टोन आ गया तो इस पर धीरे धीरे सिलाई कर लेंगे।
ये देखिए सुई टूट गई, तो इसका नीडल चेंज कर लेंगे। और मेरा बेटा देख रहा है कि सुई टूट गया, बार बार टूट रहा है। तो ये देखिए इसके बाद फिर से इसमें पूरे में सिलाई लगा देंगे। अब नीचे की तरफ से पाइपिंग लगा देंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट इसको लाइनिंग के कपड़ा को डाल के इसको उल्टा तरफ मोड़ भी सकते हैं, पर ये पाइपिंग इसमें ज़्यादा अच्छी लगेगी। अब इसको नीचे की तरफ फोल्ड कर देंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए इसका फ्रंट पार्ट रेडी हो गया है और बैक पार्ट पहले से ही रेडी था। अब इसका शोल्डर अटैच कर देंगे। इसी तरह दूसरा शोल्डर भी अटैच कर लेंगे। अब साइड से लगभग 1.5 इंच का गैप लेके इस पर सिलाई लगाएंगे और बाद में इसकी फिटिंग करेंगे जब स्लीव्स अटैच कर देंगे तब। तो अब हम इसमें स्लीव्स अटैच कर देंगे। तो ये देखिए ये डिज़ाइन भी अच्छी लग रही है। तो अब स्लीव्स को और शोल्डर के सेंटर को मिलाते हुए इस पर सिलाई कर लेंगे। और यहाँ पे बटन पट्टी के लिए, बटन के लिए एक डोरी टाइप का कपड़ा बना के डाल देंगे। अब इस पर डबल सिलाई कर देंगे। तो ये देखिए स्लीव्स अटैच हो गया है। अब इस पर एकदम सीधा सिलाई लगा देंगे।
तो 5 इंच रेडी करनी है तो 5.5 इंच पे मार्क कर लेंगे और 5 इंच पे बाद में फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पे वेस्ट ऑन है तो मैंने धीरे से इस पर सिलाई कर दिया है। तो ये देखिए जो एक्स्ट्रा था उसको काट के हटा दिए। इसी तरह दोनों स्लीव्स को अटैच कर लेंगे और उसके बाद इसकी फिटिंग कर लेंगे। तो हमको 34 इंच की ब्लाउज रेडी चाहिए तो 2 इंच एक्स्ट्रा है तो दोनों तरफ से हाफ हाफ इंच ले लेंगे तो 2 इंच कंप्लीट हो जाएगा। अब 5 इंच रेडी चाहिए तो 5 इंच पे मार्क कर लेंगे और उसके बाद सिलाई लगा देंगे। तो एक ही बार में इसकी फिटिंग कंप्लीट हो जाएगी। तो यहाँ से भी हाफ इंच पे मार्क कर लेंगे और उसके बाद स्लीव्स भी यहाँ पे 5 इंच चाहिए तो फिर इसका भी 5 इंच पे मार्क कर देंगे और उसके बाद सिलाई लगा देंगे। तो इस तरह ये ब्लाउज बनके रेडी हो चुका है। तो ये देखिए फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट ये कितना अच्छा लग रहा है। तो इस तरह ये डिज़ाइन ब्लाउज का कंप्लीट हुआ। तो अब हम डोरी वाली दूसरी डिज़ाइन बनाएंगे जो रेडीमेड डोरी से बनाएंगे। तो उसके लिए पहले मैंने लेस को पूरा खोल के हटा दिया है और उसके बाद डोरी बना लेंगे और डोरी की लेंथ ले लेंगे 2.5 इंच, 2.5-2.5 इंच का छोटा छोटा डोरी कट कर लेंगे और उसके बाद ऐसे मोड़ के इस पर सिलाई लगा देंगे। आप ऐसे डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, पर ऐसा करने से फिर सिलाई करने में दिक्कत नहीं होती है। तो इसी तरह सारा रेडी कर लेंगे और उसके बाद इसको अलग अलग काट के हटा देंगे और उसके बाद जो इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको भी काट के हटा देंगे। तो ये देखिए इसमें ये थोड़ा थोड़ा जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको काट के हटा देंगे।
तो इस तरह ये सारा कंप्लीट हो गया है। अब इसमें अटैच करेंगे। तो ये देखिए ऊपर में जो डोरी थी मैंने उसको काट दिया है, तो इसमें सिलाई लगा देंगे। तो इसका एक रेडी हो गया। अब दूसरा लगाएंगे। तो ये देखिए टोटल 14 इंच से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो 2-2 इंच पे मार्क कर लेंगे। तो सेम इसका जो चौड़ाई है सेम हो जाएगा। तो इसमें जितना आएगा उतना लगा देंगे। तो लगभग 8 पॉइंट बने हैं, तो 8 जगह इसको लगा देंगे। सिलाई अच्छे से लगे क्योंकि डोरी पे ही ब्लाउज लगेगी, क्योंकि इसमें कोई पट्टी या फिर हुक नहीं लगा हुआ है। तो इसको अच्छे से मजबूत से लगाना लीजिएगा। तो इस तरह डबल डबल करके सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए इसका एक साइड का कंप्लीट हो गया है। तो सेम ऐसे ही दूसरे साइड भी इसको रेडी कर लेंगे। अब इस तरह भी 2-2 इंच पे मार्क कर लेंगे और उसके बाद एक एक करके लगा देंगे। तो ये देखिए इसमें काउंट कर लेंगे। तो उसमें 8 लगे हैं, तो इसमें भी 8 लगा देंगे, नहीं तो फिर डोरी अच्छे से नहीं लगेगी। तो ये देखिए इसमें सारा में लग गया है। अब ये डोरी लगभग 4 मीटर की है। तो अब नीचे से स्टार्ट करेंगे और सबसे लास्ट में जो ऊपर में है वहाँ ले जाएंगे और उसके बाद एक एक करके सब में डालते जाएंगे। एक इस साइड और एक उस साइड, ऐसे करके पूरा में लास्ट तक नीचे तक लगा लेंगे।
तो ये देखिए ये पूरा में लग गया, ये कंप्लीट हो गया है और ये डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। आप चाहे तो इसमें लटकन आप अपने हिसाब से हेवी भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसमें लटकन भी लगा दिया। तो इस तरह ये डिज़ाइन भी कंप्लीट हो चुकी है। अब इसी को हम ये डोरी खोल देंगे और उसके बाद जो साड़ी का कपड़ा है उसका डोरी बना लेंगे। और देखिए ये डोरी इसमें लगा देंगे। तो देखते हैं सबसे ज़्यादा अच्छा कौन सी डोरी लग रही है या फिर कौन सा डिज़ाइन अच्छा लग रहा है। तो आप सब ज़रूर बताइएगा आप सबको ये तीनों में से कौन सी डिज़ाइन ज़्यादा अच्छी लगी और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इसी तरह में ऐसे एक एक करके डालते जाएंगे। ऐसे जो ये साड़ी का जो कपड़ा है ये सॉफ्ट है और इसको बांधने से जल्दी खुलता नहीं है और रेडीमेड डोरी जो होती है वो खुल जाती है। तो आपको जो अच्छा लगे, जो कंफर्टेबल लगे वो लगा सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह इसमें पूरा में डोरी लग चुका है और ये भी काफ़ी अच्छी लग रही है। ये पहनने के बाद बहुत ही अच्छी डिज़ाइन लगेगी। अब इसमें लटकन लगा देंगे। तो ये देखिए इसमें भी लटकन लग गया है और ये भी रेडी हो चुकी है। तो आप सब प्लीज़ बताइए आप सबको कौन सी डिज़ाइन ज़्यादा अच्छी लगी और हमको ज़रूर बताइएगा। आप सब ये वीडियो अपने दोस्त और रिश्तेदारों के साथ भी शेयर कीजिएगा और जितना हो सके आप शेयर कीजिएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। आप सब ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल के बटन पर भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे। तो आप सबसे फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए डिज़ाइन के साथ।